Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं Ramco Industries के बारे में। Ramco Industries पे ये मेरा सेकंड वीडियो है। इसके पहले मैंने वीडियो जब बनाया था वो भी मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। तो इस पर सेकंड वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि सभी को पता होगा कि शेयर में बहुत सारा डाउन साइड आया है और जिनको नहीं पता और जो नए हैं उनके लिए भी अच्छा है। अगर कोई नया इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो उनके लिए भी ये वीडियो बहुत काम आ सकता है। तो वीडियो एंड तक देखो ताकि आपको कुछ ना कुछ सही सीखने मिलेगा। तो यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ वो वीडियो कब मैंने डाला था और यहाँ पर वो वीडियो ये है, ठीक है। तो ये ग्रीन ड्राई कंस्ट्रक्शन की कंपनी है, इसके बारे में यहाँ पर डिटेल बताया हुआ है। तो पूरा ये वीडियो लगभग 44 मिनट का था, 44 से ज़्यादा था, तो फिर भी लोगों ने देखा, 112 व्यूज़ है इस पर, ठीक है। तो इतने लोगों तक, जितने लोगों तक पहुंचा सकता हूँ, क्योंकि मेरा मेन मोटिव ये नहीं है कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यू आए, मेरा ये है कि मुझे जो कहना है यहाँ पर मैं कहना चाहता हूँ, ठीक है। जो मेरे पास स्टॉक है वो आगे बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा और क्या होगा, उसमें क्या profit हो सकता है, तो उस उसके बारे में मैं बताता हूँ। तो इस वजह से मोस्ट ऑफ वीडियो पूरे लेंदी भी हो जाते हैं और इस वजह से लोगों तक मोस्ट ऑफ छोटे वीडियो, शॉर्ट वीडियो देखना ज़्यादा पसंद करते हैं, ये भी मुझे भी पता है। लेकिन फिर भी अगर मेरे वीडियो से पूरा का पूरा नॉलेज उनको मिल रहा है सिर्फ एक ही वीडियो देख के, तो मेरा काम है कि मैं कुछ अलग करूँ। और मेन मोटिव यही है कि मेरे जो पास शेयर है वो शेयर में लोगों को बताओ कि ये शेयर मेरे पास है, ऑलरेडी इसमें profit होने वाला है और मैंने ऑलरेडी बहुत सारा कंपनीज़ में profit किया है, बहुत सारे शेयर्स में profit किया है, उसके भी वीडियोस मैंने डाले हुए हैं। तो इस वजह से जो भी शेयर्स है अभी फ़िलहाल वॉर की वजह से थोड़ा सा शेयर्स गिर रहे हैं, ठीक है, और ग्लोबल मार्केट गिरने की वजह से भी शेयर्स गिर रहे हैं। तो ये अपॉर्चुनिटी है, तो ये अपॉर्चुनिटी को ना छोड़ते हुए मैं ये बताना चाहूँगा कि जो भी शेयर अभी गिरे हैं उनको लो और जो नए हैं मार्केट में तो ये शेयर छोड़ो मत, ऐसा मेरा कहना है। उसके पीछे की वजह जान लो कि मैंने बोल दिया ले लो तो ये नहीं होता, तो उसके पीछे की वजह हम देखेंगे कि ये शेयर अच्छा है या नहीं अच्छा है, और अच्छा है तो क्यों इतना अच्छा है और ख़राब है तो क्यों ख़राब है। तो सारी चीज़ें हम देखेंगे, क्योंकि देखो पेनी से पेनी मतलब penny stock किसको कहा जाता है, बहुत ख़राब शेयर को। तो ख़राब शेयर को भी लोग लेते हैं, तो ये अच्छा है या ख़राब है ये हम यहाँ पर देखेंगे और उसका पूरा डिटेल मैं आपको वीडियो दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो फ़िलहाल वीडियो की स्टार्ट करते हैं और ये 29 जनवरी का है, तो लगभग यहाँ पर दो महीना तो हो गया है। तो दो महीने में इसमें क्या चेंजेस आए और क्या अभी प्राइस है ये हम देखेंगे। तो Ramco Industries ये Green construction, green dry construction supply करती है, quality green building material provide करती है builders across India. Enhance reduce water, water reduce करने के लिए 1965 से ये कंपनी, ठीक है। और ग्रीन ग्रीन ड्राई का मतलब यहाँ पर देखो ये जो दिख रहा है, ठीक है, दीवारों पे या बिल्डिंग के ऊपर जो ग्रीनरी दिख रही है, तो ये इस तरीके का ये सीमेंट है या इस तरीके की मिट्टी है, इस तरीके का मटेरियल है, जिसके वजह से इस पर भी ये सब आता है, ठीक है। और इसका जब मैंने शेयर बताया था तभी उसका प्राइस क्या था, ये सारी डिटेल यहाँ पर देख लो। 245 का यहाँ पर प्राइस था वो टाइम पे, तो 245 से अभी जो प्राइस आया है तो ये मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ये मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक देखो और सीख लो, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर सीखने मिलेगी और अच्छा नॉलेज आपको मिलेगा, जेन्युइन नॉलेज मिलेगा। तो मैं आपको यहाँ पर उसका अभी शेयर का एनालाइज करके बताऊंगा, तो उससे आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि अभी ये शेयर को क्या करना चाहिए आपको, ठीक है। तो पूरा डिटेल में फाइनेंशियल इसके बताने वाला हूँ। जो जिन्होंने पुराना देखा है उसमें बहुत सारे चेंजेस आ गए होंगे, तो वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, तो एंड तक वीडियो देखो। तो दोस्तों मनी कंट्रोल पे यहाँ पे इस मैंने शेयर इसका ओपन किया है, N S C B S E पे दोनों पर लिस्टेड है ये। और इसका लो देखो 205 का था, अभी 212 का प्राइस चल रहा है, शायद लो के आसपास है ये अभी, ठीक है। और 366 से इतना गिर चुका है, मतलब लगभग बहुत गिरा है, 150 से ज़्यादा गिरा है ये। तो अभी जो यहाँ पर दिख रहा है इसका जो स्वॉट एनालाइज दिख रहा है, इसमें देखो स्ट्रेंथ कम है, वीकनेसेस ज़्यादा है, नो है, अपॉर्चुनिटी एक है, थ्रेट कुछ भी नहीं है, ठीक है, ज़ीरो है। तो यहाँ पर स्ट्रेंथ पाँच है, तो उसमें क्या बता रहा है, इसके फाइनेंशियल अच्छे, कंपनीज फाइनेंशियल अच्छे हैं, तो ये एक अच्छी बात होती है। वीकनेसेस में नो वीकनेसेस बताए, जिसमें companies with the growing cost year on year for long term project, लंबे प्रोजेक्ट के लिए ऑलरेडी पैसा कंपनी डाल रही है, तो ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट के लिए पैसा डाल रही है, इसका मतलब है कि ये थोड़ा नेगेटिव बता रहा है, वीकनेसेस बता रहा है कि आगे का सोच के कंपनी पहले से ही खर्चा कर रही है, तो इस वजह से ये वीकनेसेस में बताया। और ऐसे नो है। और अपॉर्चुनिटी एक है, मतलब इसने stock with low O P बता रहा है, इसका पी जो है बहुत सस्ता है, दस रुपये से भी कम है, तो इसका पी सस्ता होना अच्छी बात होती है, ठीक है। अपॉर्चुनिटी होती है कि ये शेयर आगे जाके बहुत मल्टीबैगर रिटर्न दे सकता है, इसका मतलब इस तरीके का होता है। और इसका मार्केट कैपिटल देख लो, लगभग 1800 करोड़ की मार, मार्केट कैपिटल है इसका। डिविडेंड देती है कंपनी, थोड़ा बहुत डिविडेंड दे देती है। डिलीवरी बहुत अच्छी उठाई जा रही है, ये दिमाग में डाल दो बात कि 62% तक लोग इसकी डिलीवरी उठा रहे हैं, मतलब ये शेयर आगे जाके अच्छा खासा बढ़ेगा। फेस वैल्यू इसका एक का है, पीबी रेशियो 0.53 का आ रहा है। सेक्टर का सेक्टर का पी इसका 15-16 का है, ईपीएस इसका अच्छा है 37 का आ रहा है। और यहाँ पर आ, ये चार्ट देख लेते हैं एडवांस चार्ट। तो एडवांस चार्ट में एक साल का इसका चार्ट देख लो, तो लगभग यहाँ पर देख लो कि ये 246 से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर एक हाई मारा था 366 का जो हमने देखा, मतलब एक साल में ये बीचों बीच में इधर हाई मारा था जुलाई के टाइम पे, उसके बाद ये कंटिन्यू गिरता गया। तो तब से गिरा है, इस वजह से मैंने लिया था और जब मैंने लिया उसके बाद भी अभी ये फिर से गिरा हुआ है, ठीक है। जब मैंने लिया तब मैंने आपको वो प्राइस बता भी दिया था और वो पुराने वीडियो का जो प्राइस है तभी का मेरा आसपास का ही बाइंग होता है, उसके बाद मैं वीडियो बना देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मेरे पास जो है शेयर उसके बारे में मैं ऑलरेडी आपको बताना चाहता हूँ। और यहाँ पर पाँच साल का यहाँ पर चार्ट देखेंगे तो पाँच साल में देखो लगभग ये टू दो सौ बारह का लो था पाँच साल पहले, ठीक है। उसमें एक हाई मारा था इसने तीन सौ पच्चीस का, उसके बाद ये गिरा ज़बरदस्त। ये देखो मार्च में सब, मार्च ये मई का है, तो मई में अठारह मई 2020 में इसका 104 का भाव हुआ था। उसके बाद ये ज़बरदस्त बढ़ गया तो तीन गुना हो गया था 366 104 से। तो इस तरीके के लोग मल्टीबैगर रिटर्न लेते हैं, ये समझो, ठीक है। कोई भी शेयर गिरता है तो वो टाइम पे इसीलिए थोड़ा लॉन्ग टर्म के लिए रखो या थोड़े शॉर्ट टर्म के लिए, लेकिन शेयर पे वॉच रखो, उससे आपको बेनिफिट ज़्यादा होगा, ठीक है। यहाँ पर मैक्स की बात करेंगे तो देखो ये शेयर ने एक टाइम पे ये वन सेवेंटी फोर का हाई मार के वहाँ से गिर गया था, ठीक है। 2000 के टाइम की बात है ये पहले का, तो तीन सौ बाईस का भी हाई था इसका तीन जनवरी 2000 को। तो वहाँ से 322 से लो देखो 35 का आया था, आठ नौ रुपये का भी लो आया था, तो पाँच छः रुपये का भी लो आया था, चार रुपये भी यहाँ पर नज़र आया बीच में। तो इतना नीचे गिरने के बाद अभी शेयर ऊपर आ रहा है। तो देखो कोई कोई शेयर इतने ज़बरदस्त नीचे गिर जाते हैं, फिर उसके बाद फिर वो भागना चालू करते हैं, तो इसको बोलते हैं मल्टीबैगर रिटर्न। लेकिन देखो जो गिरता है यहाँ से जो गिरा है तो वो तो ज़बरदस्त लॉस में होता है, इसीलिए पैसा कितना डालना है, कितना रिस्क लेना है, ये आप पर होता है, क्योंकि आगे पैसा डूबेगा तो आपका डूबने वाला है। तो किसी के बातों में आके ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मत डाला करो, क्योंकि मैं चैनल पे बहुत सारे चैनल पे देखता हूँ कि बहुत लोग मिसगाइड करते हैं कि इतना ये ले लो वो ले लो, लेकिन खुद ले रहे क्या, ये एक इम्पोर्टेंट होता है। किसी भी शेयर को खुद ले रहे हैं या नहीं, आपके आपको बता के वो निकल जाएंगे, लेकिन आपका लॉस होगा तो वो आपको लॉस भर के नहीं देंगे, ठीक है। और मोस्ट ऑफ चैनल यही बताते हैं कि एजुकेशनल है, ठीक है, तो एजुकेशनल है लेकिन वो बाई का रिकमेंडेशन दे ही देते हैं, ठीक है। तो फिर भी यहाँ पर मैं यही कहना चाहूँगा कि कभी भी लेना है, ऑलरेडी ये मेरे portfolio में है शेयर, और अभी फ़िलहाल ये सत्रह अठारह परसेंट गिरा हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन मैं फिर भी शेयर्स बाय करता ही रहता हूँ, क्योंकि अगर शेयर गिरे हैं, portfolio के शेयर गिरे हैं तो उसमें मैं और क्वांटिटीज़ ऐड करता हूँ, क्योंकि उससे और भी बेनिफिट ज़्यादा हो सकता है। क्वांटिटीज़ जितनी ज़्यादा उतना profit ज़्यादा होता है। तो फ़िलहाल अभी इसमें बाइंग चल रही है, शेयर गिरा है और कितना गिरेगा या फिर इससे और बढ़ेगा, क्योंकि अभी तो लोगों की डिलीवरी इसकी अच्छी उठाई जा रही है, शायद यहाँ से रिवर्स करेगा तो और अच्छे रिटर्न दे देगा। लेकिन आपके पास उतना ही शेयर होने चाहिए जितना आप लॉस झेल सकते हो या profit जितना लेना है ले सकते हो, ठीक है। और इसका वन वीक में देखो नेगेटिव रिटर्न है, एक महीने का भी नेगेटिव है ढाई परसेंट, तीन महीने का भी नेगेटिव रिटर्न है तेरह परसेंट, वाई टी डी यानी जनवरी से अभी तक भी पंद्रह परसेंट का नेगेटिव है, एक साल में भी पंद्रह सोलह परसेंट का नेगेटिव है, तीन साल में इसने साढ़े तीन परसेंट का profit दिया, तो तीन साल में सिर्फ साढ़े तीन परसेंट profit है, तो कोई ज़्यादा है नहीं, ठीक है। दिसंबर का सेल यहाँ पर देख लो नौ परसेंट बढ़ा, ईयर ऑन ईयर नौ नौ परसेंट ये शेयर का सेल बढ़ा है इसका, ठीक है। और यहाँ पर इसके बारे में किसी का रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर रिवेन्यू देख लो, कंपनी का रिवेन्यू तो दो सौ सत्रह, दो हज़ार सत्रह में आठ सौ अस्सी करोड़ का था, फिर नाइन थर्टी टू करोड़, फिर वन थाउजेंड थर्टी सिक्स, फिर नाइन सेवेंटी फोर, फिर बारह सौ नौ करोड़। तो कंटिन्यू रिवेन्यू तो बढ़ते जा रहा है, अच्छी बात होती है। नेट profit देखो दो दो हज़ार सत्रह में fifty five crore, seventy eight crore, फिर सेवेंटी फोर करोड़, फिर सिक्सटी एट करोड़, फिर एक सौ पंद्रह करोड़, तो नेट profit भी बढ़ रहा है। तो ये ग्राफ है, तो फिर आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं रहती किसी भी कंपनी में, क्योंकि profit से ही आगे आपका शेयर का प्राइस बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि फंडामेंटली अच्छे होने चाहिए। चलो इसमें किसने किसने पैसा लगाया तो देखो शेयर होल्डिंग में तो प्रमोटर जो कंपनी के ओनर होते हैं, होल्डर जो फाउंडर होते हैं, इसी में आते हैं। प्रमोटर के पास देखो लगभग 54% है, तो उनके पास 50% से ज़्यादा शेयर है, तो अच्छी बात होती है, ठीक है। और यहाँ पर पब्लिक के पास भी देखो बहुत अच्छा ज़्यादा शेयर है, लगभग 39%, तो पब्लिक ने भी दबा के शेयर लिए हैं इसके Ramco Industries के। डीआईएस के पास भी है, डीआईएस यानी म्यूचुअल फंड होता है, म्यूचुअल फंड ने भी अच्छा खासा शेयर लिया है। ओनली म्यूचुअल फंड नहीं होता है, दूसरे भी लोग होते हैं, लेकिन म्यूचुअल फंड इसमें ज़्यादा होते हैं, तो उनके भी three point seven one percent उनके पास भी शेयर्स है। एफ I S यानी फॉरेन के इन्वेस्टर लगभग तीन परसेंट तक उनके पास भी शेयर्स है, ठीक है।
तो सभी के पास शेयर्स है यहाँ पर। और यहाँ पर देखो म्यूचुअल फंड एक ही है म्यूचुअल फंड जिसने इसमें पैसा लगाया है, वन पॉइंट एटी नाइन है, ठीक है। बाकी का जो भी है, जो बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, बड़े इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर उनका है इंडिया के, ठीक है। और फॉरेन के इन्वेस्टर छब्बीस फॉरेन के इन्वेस्टर ने इसमें पैसा लगाया है। और यहाँ पर देखो थोड़े शेयर प्लेज है, प्लेज यानी गिरवी है, बैंकों के पास है, लोन ज़्यादा होने की वजह से प्लेज होते हैं शेयर्स। तो यहाँ पर देखो स्टार्टिंग से दो हज़ार बीस से ये प्लेज आ रहा है, आठ परसेंट था, फिर छः परसेंट हुआ, पाँच परसेंट प्लेज है, फिर साढ़े पाँच परसेंट, अभी भी साढ़े पाँच परसेंट शेयर प्लेज है, ठीक है। तो प्लेज होना मतलब थोड़ा सा ये माना जाता है, लेकिन बहुत कम शेयर प्लेज है, ज़्यादा शेयर प्लेज नहीं है। तो आगे हम इसके फाइनेंशियल देखेंगे, उसमें आपको ये डिटेल में पता चल जाएगा, ठीक है। तो लोन कितना है, क्या है, वो डिटेल हम आगे देखेंगे इसके फाइनेंशियल में। तो यहाँ पर स्क्रीनर पे इसके फाइनेंशियल मैंने ओपन किए हैं, तो Ramco Industries का फाइनेंशियल हम यहाँ पर देखने वाले हैं। और सबसे पहले इसके प्रॉज एंड कॉन्स देखेंगे। तो पॉजिटिव क्या है, तो कंपनी हैज़ रिड्यूस डेट, मतलब कंपनी ने कर्जा कम किया है, ये अच्छी बात होती है, ठीक है। कंपनी के कर्जा कम किया है। और यहाँ पर stock is almost debt free, यानी कंपनी का स्टॉक जो है ऑलमोस्ट डेट फ्री, मतलब थोड़ा कर्जा कम हुआ है या डेट फ्री हो गई है या कर्जा मुक्त है। तो ये आगे हम देखेंगे लोन है या नहीं, ठीक है। Stock is trading zero point fifty times, zero point five zero times its book value. तो स्टॉक का प्राइस ये इतने टाइम्स पे और बुक वैल्यू से ट्रेड कर रहा है, यानी अच्छा ये पॉजिटिव पॉइंट है। और the company has deliver a poor sales growth, सात परसेंट का इसका ग्रोथ है, पुअर है, ख़राब है। दस दस बीस बीस परसेंट तीस तीस परसेंट का सेल्स ग्रोथ हो तो उसको अच्छा माना जाएगा। ये छः सात परसेंट के सेल्स ग्रोथ के हिसाब से चल रहा है पाँच साल से। Company has low return on equity, साढ़े छः परसेंट का इक्विटी रिटर्न ऑन इक्विटी है, तो ख़राब है तीन साल से, ठीक है। और यहाँ पर क्वार्टरली रिजल्ट्स देखेंगे तो देखो सेल्स क्या है, दो हज़ार उन्नीस में, मार्च दो हज़ार उन्नीस में दो सौ सिक्सटी फोर करोड़ का सेल्स कर रही थी और अभी कितना कर रही है, थ्री थ्री सेवन करोड़ का ये सेल्स कर रही है। एक्सपेंसेस तभी कितना था, टू थर्टी फोर का एक्सपेंस था, अभी टू एटी सिक्स का। और तभी देखो तीस का तीस करोड़ प्रॉफिट बच जाता था, अभी फिफ्टी वन करोड़ प्रॉफिट है, लेकिन परसेंटेज ग्यारह था और अभी परसेंटेज है पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट कर रही है कंपनी। अदर इनकम वो टाइम पे ज़्यादा था, वो वो क्वार्टर में थर्टी एट थर्टी एट करोड़ का अदर इनकम था, अभी अदर इनकम थोड़ा कम है, चार करोड़ का अदर इनकम कर रही है। तो इस और इंटरेस्ट देखो, चार करोड़ का इंटरेस्ट तभी पे कर रही थी और अभी दो करोड़ का इंटरेस्ट पेमेंट कर रही है, तो थोड़ा लोन कम हुआ है। और यहाँ पर नेट प्रॉफिट देखो कितना था, फिफ्टी थ्री करोड़ का नेट प्रॉफिट था, अभी थर्टी सेवन। तो लगभग देखो प्रॉफिट थोड़ा बहुत गिरते हुए नज़र आया है, सिर्फ एक बार यहाँ पर प्रॉफिट बढ़ता हुआ नज़र आया है, ठीक है। तो ये क्वार्टर में, वो कौन सा क्वार्टर है, सितंबर क्वार्टर, तो सितंबर क्वार्टर में ही थोड़ा प्रॉफिट ज़रा ज़्यादा नज़र आ रहा है और बाकी टाइम पे इसका प्रॉफिट कम ही नज़र आया है, ठीक है। और यहाँ पर इसके profit and लॉस देखेंगे, पूरे दस साल बारह साल का profit and लॉस है। तो लगभग देखो सेल्स दो हज़ार दस में फाइव सिक्सटी एट करोड़ का कर रही थी और अभी ये चौदह सौ करोड़ का कर रही है, मतलब फाइव सिक्सटी एट से चौदह सौ करोड़ का सेल हो चुका है। एक्सपेंसेस देखो फोर सिक्सटी सेवन का है आ, कर रही थी और अभी यहाँ पर एक्सपेंसेस देखो ग्यारह सौ मतलब one thousand one hundred seventy nine crore का अभी ये एक्सपेंसेस कर रही है। एक सौ एक करोड़ का प्रॉफिट बच रहा था, अभी दो सौ सत्ताईस करोड़ का प्रॉफिट देखो दो दस साल में, दस बारह साल में सिर्फ थोड़ा सा ही बढ़ा है, एक सौ सत्ताईस करोड़ का ही ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ा है। अठारह परसेंट का प्रॉफिट वो टाइम पे कर रही थी, सोलह परसेंट का भी प्रॉफिट कर रही है, ठीक है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अदर इनकम की बात करेंगे तो पच्चीस करोड़ का अदर इनकम वो टाइम पे था, अभी छब्बीस करोड़ का अदर इनकम कर रही है। इंटरेस्ट देखो बाईस करोड़ पे करती थी, अभी आठ करोड़, तो इसका मतलब लोन कम हुआ है। और नेट प्रॉफिट देखो पचपन करोड़ का था स्टार्टिंग में, अभी तीन सौ तेईस करोड़ का नेट प्रॉफिट कर रही है। तो नेट प्रॉफिट फ़िलहाल अभी बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। नेट प्रॉफिट बढ़ा है, ज़्यादा से ज़्यादा है अभी का फ़िलहाल। और अभी भी आ, मार्च आना बाकी है, मार्च के रिज़ल्ट्स आने बाकी है, क्योंकि ये दिसंबर के रिज़ल्ट के हिसाब से बताया गया है। तो फ़िलहाल ये अभी का अभी अच्छे रिज़ल्ट्स आने के उम्मीद है, या इसका फाइनेंशियल जो फाइनेंशियल ईयर ख़त्म होगा तो रिज़ल्ट्स में अच्छा खासा बढ़ोतरी नज़र आएगा, ठीक है, लास्ट ईयर से, क्योंकि दो साल तो ऑलरेडी ख़राब ही था, तो फ़िलहाल अभी और अच्छा आने के चांसेस है। और यहाँ पर बोरोइंग देखो टू फोर्टी एट करोड़ का था बैलेंस शीट में, यहाँ पर सारी चीज़ें होती है, तो बैलेंस शीट में देखो टू फोर्टी एट करोड़ का दो हज़ार दस में इसके पास लोन था, दो सौ अड़तालीस करोड़ का लोन था, अभी एक सौ सात करोड़ का। तो कंपनी ने लोन कम किया है, देखो ऑलमोस्ट डेट फ्री बताया, लेकिन डेट फ्री नहीं हुई है पूरा, अभी लोन पे करना है, तो पूरा लोन जब पे होगा कंप्लीट तभी इस पर आ, बोल सकते हैं कंप्लीट ज़ीरो डेप्ट है या डेट फ्री कंपनी है, ठीक है। तो अभी इसके जो भी फाइनेंशियल है मैंने आपको बता दिए हैं, मैं अभी इस पर फाइनल ओवरव्यू देने वाला हूँ। अभी हम इसका टिकर टेप इसके बारे में क्या बता रहा है ये देखते हैं, ठीक है।
तो दोस्तों टिकर टेप देखो और Ramco Industries के बारे में क्या बता रहा है। तो इंट्रिंसिक वैल्यू इसका अच्छा है, ये एक अच्छा बता रहा है, मतलब अभी बाइंग कर सकते हैं, इसका सस्ता भाव पे मिल रहा है इसलिए। और रिटर्न वर्सेस एफडी ख़राब बता रहा है, मतलब इसके रिटर्न जो है एफडी से ख़राब है, ठीक है। और डिविडेंड रिटर्न देखो यहाँ पर अट्रैक्टिव नहीं है बता रहे, लेकिन थोड़ा बहुत डिविडेंड देती है कंपनी। और एंट्री पॉइंट देखो गुड बता रहा है, मतलब अच्छा है, तीन पॉइंट पॉजिटिव है, अभी भी एंट्री कर सकते हैं, ओवरबॉट जोन में नहीं है, ऑलरेडी ये गिरा हुआ है तो अभी लेने में कोई हर्ज नहीं है। नो रेड फ्लैग मतलब कंपनी के डूबने के चांसेस भी नहीं है कि आप इसमें पैसा लगाओ और आज नहीं तो कल डूबेगा, ऐसा नहीं है। तो फ़िलहाल तो अभी नहीं है। तो सारी चीज़ें जो पॉजिटिव है यहाँ पर बताई है, ठीक है। दो पॉइंट नेगेटिव है, लेकिन ये भी मैं पॉजिटिव ही मानूंगा क्योंकि डिविडेंड रिटर्न देती है, लेकिन अट्रैक्टिव नहीं है, ज़्यादा नहीं, आधा टका तो आधा टका, लेकिन डिविडेंड देती है, ठीक है। और यहाँ पर वन वीक के चार्ट देखो, वन वीक में साढ़े पाँच परसेंट गिरा है ये शेयर, और एक महीने में देखो एक परसेंट बढ़ा है, यहाँ पर एक साल में सत्रह परसेंट गिरा है, ठीक है। और पाँच साल में ये लगभग साढ़े चार परसेंट गिरा है, ठीक है। और यहाँ पर मैक्स में देखो उनतीस परसेंट गिरा है, तो मतलब बहुत गिरा हुआ शेयर है ऑलरेडी मैक्स में, क्योंकि यहाँ पर जो गिरा था ये स्टार्टिंग का पॉइंट से गिरा था, उसके बाद अभी बढ़ा है। नहीं तो अगर यहाँ से स्टॉक का प्राइस स्टार्ट होता तो आज ये मल्टीबैगर शेयर करके कहलाता, लेकिन ये यहाँ से गिना जा रहा है। लेकिन यहाँ से जिसने बाय किया वो उसके लिए ये मल्टीबैगर रिटर्न ही है, क्योंकि बहुत बड़ा है ये शेयर। एसआईपी करने वाला देखो वो भी लॉस में होता, तो पूरा का पूरा इसका चार्ट ही लॉस में नज़र आ रहा है। लेकिन जिसने जिसने बीच बीच में लिए शेयर्स उसने प्रॉफिट किए, जैसे कि यहाँ पर लेने वाला यहाँ पर बेच देता है तो प्रॉफिट होता है, ठीक है। तो जैसे पाँच साल में भी अगर देखेंगे तो यहाँ पर लेने वाला यहाँ पर नीचे लेने वाला यहाँ पर बेच देता है तो प्रॉफिट हो जाता है। तो ऐसे मौके आते हैं, इसीलिए मैं स्विंग ट्रेडिंग करता हूँ, क्योंकि लॉन्ग टर्म से भी कोई कोई शेयर में प्रॉफिट जल्दी नहीं होता, तो इस वजह से स्विंग ट्रेडिंग करना पड़ता है कि शेयर गिरे तो ले और उसमें प्रॉफिट करो। तो फ़िलहाल यहाँ पर देखो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर बता दी है। और यहाँ पर ये स्मॉल कैप का है और मॉडरेट रिस्क है, मीडियम रिस्क है, ये निफ्टी से ढाई गुना वोलेटाइल है, तो ज़्यादा इतना रिस्की है नहीं, ठीक है। तो फ़िलहाल इसमें मेरा ऑलरेडी बाइंग है, इस वजह से मैं ये शेयर बता रहा हूँ और इसमें प्रॉफिट ज़रूर होगा, ठीक है। तो और भी मैंने स्विंग ट्रेडिंग के वीडियोस डाले हैं जिसमें मेरे पुराने बाइंग थे, पुराने होल्डिंग्स थे जिसमें मैंने प्रॉफिट लिया है। तो शेयर कितने गिरे थे, फिर उसके बाद उसने मुझे कितना प्रॉफिट दिया, सारी चीज़ें मैंने आपके लिए शेयर किया है, वीडियो बनाए हैं। तो आप जाके वो स्विंग ट्रेडिंग वाले वीडियोस भी देख सकते हो कि किस तरीके का मार्केट परफॉर्म करता है, किस तरीके के शेयर परफॉर्म करते हैं।
ठीक है। तो उससे आपको बहुत कुछ नॉलेज आ जाएगा और जेन्युइन नॉलेज आएगा। तो ज़्यादा लालच में मत रहो, Share Market में कमाना है तो डिसिप्लिन में कमाओ, ज़रूर आप कमा लोगे, ठीक है। ऑलरेडी मैं कमा रहा हूँ इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि Share Market लालची इंसान को नहीं देता। सब्र करो, पेशेंस रखो, सही टाइम पे एंट्री करो, सही टाइम पे एग्जिट करो, आपको प्रॉफिट ज़रूर मिलेगा। और मार्केट अनसर्टन है, कभी भी गिर सकता है, कभी भी उठ सकता है, तो ये चीज़ें होती रहती है, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, चैनल पे नए नए शेयर्स पता चलेंगे, जेन्युइन इन्फॉर्मेशन आएगी ओनली, तो ठीक है। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और जितना हो सके उतना शेयर कर सकते हो, ठीक है। और कंजूसी मत करो, मेन तो चीज़ है कि सब्सक्राइब करने में लोग कंजूसी कर देते हैं, सीखने को मिल रहा है तो सीखो, आगे आप भी अच्छे खासे प्रॉफिटेबल बनो। Thank you very much for watching my video, thank you, bye bye.